हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप अच्छे ही होंगे। तो मैं nisha स्वागत करती हूँ अपने चैनल Nisha Ne Kya Banaya है मैं। लेकिन उससे पहले बड़ों को प्रणाम और छोटों को हाय। तो यहाँ पे आ गई हूँ मैं किचन में क्योंकि मेरे हस्बैंड का कॉल आया और ये शाम के सात बजे का टाइम है। उन्होंने बोला कि तुम सब्जी मत बनाना, सिर्फ रोटी या जो पूड़ी वगैरह होगा बना देना, मैं किसी को खाने पे बुलाया हूँ तो उसके लिए मैं सब्जी बाहर से ही लेके आ जाऊँगा। तो मैंने बोला कि नहीं नहीं, मैं घर पे ही बना लूँगी। उन्होंने बोला तुमसे बनेगा नहीं। तो मैंने बोला आप पहले ये तो बताओ कि बनाना क्या है। तो उन्होंने बोला paneer butter Masala और नान, मैदे का या आटे का किसी का भी चलेगा। तो मैंने बोला मैं बना दूँगी। उन्होंने बोला बनेगा नहीं तुमसे इतनी जल्दी क्योंकि वो आठ बजे ही आने वाला है। मैंने बोला मैं बना दूँगी, अगर मैंने बना दिया तो। उन्होंने बोला अगर बना दिया ना तो मेरी तरफ से मिलेगा तुम्हें गिफ्ट, और नहीं बनाया तो तुम्हें देना पड़ेगा जो मैं मांगूँगा। मैंने बोला चलो ठीक है। तो फिर यहाँ पे मैंने बोला सिर्फ आप paneer मुझे किसी से भिजवा दो जल्दी से, मैं बना लूँगी। तो जब तक paneer आया ना तब तक मैंने सब्जियों को यानी कि कट कर लिया था, प्याज वगैरह को। और यहाँ पे paneer आ गया था तो मैं किचन में आके फटाफट से मैं paneer काटने लगी हूँ। तो क्यूब में काट रही हूँ। ये वज़न में साढ़े सात सौ ग्राम paneer है, यानी कि एक के जी में ढाई सौ ग्राम कम। तो यहाँ पे मैं क्यूब्स में इसको कट कर रही हूँ। आप चाहे ना तो किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं, लंबा मतलब इस क्यूब, छोटे पीसेस, ट्रायंगल में, किसी भी तरह से। तो आज हम बनाएंगे बिल्कुल इंस्टेंट, बहुत ज़्यादा टाइम लेने वाला paneer butter Masala नहीं बनाएंगे, बिल्कुल इंस्टेंट वाला बनाएंगे जो बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएगा। तो मैं ना आठ बजे तक आज तो गिफ्ट लेके ही रहूँगी। तो यहाँ पे मैंने कट कर लिया है paneer को। मैं भी जोरों शोरों से लगी हुई थी, फटाफट से मैंने एक मिनट का रेस्ट नहीं किया। और यहाँ पे ना मैंने कट कर लिया था, लगभग आठ थे मीडियम साइज़ के प्याज, उसको बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया था, बिल्कुल बारीक। और चार थे मीडियम साइज़ के टमाटर, उनको मैंने रफली कट कर लिया था। और यहाँ पे लगभग पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ थी, नई वाली थी, और लगभग दो इंच अदरक का टुकड़ा था जिसको मैंने ना पीस लिया था, यानी कि पेस्ट बना लिया था। ये सब मैंने पहले करके रख लिया था paneer के आने से पहले। और एक कटोरी ले लिया था मैंने, आधी कटोरी, एक कटोरी नहीं, घर की दूध की मलाई। और यहीं पे लिया है पच्चीस से तीस दाना काजू के, क्योंकि इसी से हमारा जो है ना टेस्ट सबसे अच्छा आने वाला है। तो काजू को सबसे पहले फूलने के लिए दे देंगे ताकि काजू जो है ना हमारा अच्छे से फूल जाए पीसने के लिए। तो तब तक जब तक वो फूल रहा है तब तक हम और काम कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है मिक्सी का छोटा वाला जार और उसमें डाल रही हूँ रफली कटे हुए टमाटर को, जो हमने पहले ही कट करके रख लिया था। यहाँ पे दो मिर्ची डाल रही हूँ, अगर आपको तीखा ना पसंद हो तो आप स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, इससे तीखा पे ज़रा सा भी नहीं आता, तीखा नहीं होता। तो यहीं पे ना हम इसको मिक्सी में बिल्कुल अच्छे से इसका पेस्ट बना लेंगे बिल्कुल। और देखिए जब हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाला ना तो कितना अच्छा कलर आया है हमारे पेस्ट का, यानी कि टमाटर की प्यूरी का।
तो इसको रख लेंगे हम साइड में और कर लेंगे यहाँ पर हम गैस को ऑन। और गैस को ऑन करने के बाद चढ़ाएंगे कढ़ाई। आप नॉन स्टिक वाली ले सकते हैं, मेरे पास यही है तो मैं यही ले रही हूँ। और उसमें डालेंगे थोड़ा सा रिफाइन ऑयल और उसी में डाल रही हूँ तेज पत्ता, बहुत ज़्यादा हीट नहीं किया है ऑयल को। और यहीं पे डाल रही हूँ एक है दालचीनी, एक है बड़ी इलायची, कुछ हैं काली मिर्च के दाने, दो है छोटी इलायची और थोड़ा सा ना खड़ा जीरा है। इसको हम डाल देंगे इसी ऑयल में। बहुत ज़्यादा चटकने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जब इसके साथ हम पेस्ट वगैरह डालेंगे ना तो उसके साथ ये अच्छे से भुनता रहेगा। बहुत ज़्यादा हीट करने से ना मसाले हमारे जल जाते हैं, खड़े मसाले। तो यहीं पे डाल रही हूँ मैंने जो बना के रखा था लहसुन और अदरक का पेस्ट। और उसको डालने के बाद ना ऑयल में हम उसको अच्छे से चला लेंगे क्योंकि ऑयल की जो क्वांटिटी होगी ना आपके सब्जी की क्वांटिटी पे डिपेंड करेगी। तो मैं यहाँ पे जितना बना रही हूँ उस हिसाब से ऑयल लिया है, अगर आप कम बना रहे हैं तो कम ऑयल ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अदरक और लहसुन के पेस्ट को अच्छे से भून लिया था और उसके बाद डाल रही हूँ यही बारीक कटे हुए प्याज यानी कि चॉप किए हुए। और इसको डालने के बाद ना हमको इसको बहुत अच्छे तरीके से भूनना है ताकि जो इसका जो कच्चापन है ना वो बिल्कुल अच्छे से निकल जाए, ये बिल्कुल सुनहरा हो जाए। तो इसको लगभग मीडियम टू हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हमें इसे भूनना है। तो ये देखिए इसको लगातार चलाते रहे, जब आप मीडियम टू हाई करें ना तो लगातार चलाते रहे वरना ये चिपक जाएगी आपकी कढ़ाई से। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल ऑयल छोड़ चुकी है और यहीं पे ले रहे हैं एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। और उसको डालने के बाद ना हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अपने प्याज को, ताकि जो ये हमारे मसाले ना सूखे मसाले वो भी अच्छे से भुन जाए। और इसको थोड़ी देर अच्छे से चलाने के बाद और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और थोड़ा सा जीरा पाउडर यानी कि आधा चम्मच जीरा पाउडर। और यहीं पे रोस्ट किया हुआ कस्तूरी मेथी डाल रहे हैं, अगर ना हो आपके पास तो आप तवे पे फटाक से रोस्ट कर सकते हैं। और फिर उसको भी अच्छे से ना करची से चला देंगे क्योंकि मसाले जो है ना थोड़े थोड़े चिपकने लगते हैं कढ़ाई में। अगर नॉन स्टिक वाली होती है तो उतना नहीं चिपकते, लेकिन ये सब कढ़ाई में ना चिपकने लगती है। और यहीं पे डालेंगे हम टमाटर की प्यूरी जो हमने पीस के रखा था। और जब भी आप सब्जियां बनाएं ना, मतलब इस तरह की सब्जियां जिसमें टाइम देना हो, अच्छे से भूनना हो, तो आप मोटे तले का बर्तन ले, या तो नॉन स्टिक वाला हो तो ले, वरना आप मोटी कढ़ाई ले, पतली वाली ना ले अल्मोनियम वगैरह की। और यहीं पे डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक टमाटर की प्यूरी डालने के बाद। और उसके बाद थोड़े अच्छे से उसको चला लेंगे। और चलाने के बाद यहाँ पर देखिए गैस का फ्लेम लो कर दिया मैंने और काजू जो है ना हमारी फूल गई है। तो इसका भी हमें बनाना है पेस्ट, किस क्योंकि टेस्ट जो है ना इसी से बहुत अच्छा आने वाला है।
और यहाँ पे इसको डाल दिया है फिर से मिक्सी के जार में और इसका ना बिल्कुल हम स्मूथ पेस्ट बना लेंगे, बिल्कुल जैसी मलाई होती है ना वैसा पेस्ट हमें इसे इसका तैयार करना है। अगर आपका अच्छे से ना फूला हो तो आप थोड़ा सा पानी डाल के पीस सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से मेरा फूल गया था। गर्म पानी में अगर आप दोगे ना तो फटाक से फूल जाएगा अगर आपके पास बिल्कुल कम टाइम है तो। और यहाँ पे बिल्कुल पेस्ट बन के तैयार था। और यहाँ पे आके मैंने फिर से चलाई कढ़ाई में जो मसाले थे और उसमें डाल दिया काजू के पेस्ट को। और जो थोड़ा सा चिपका होगा ना मिक्सी के जार में, उसको भी थोड़ा सा पानी डाल के खंगाल लेंगे और उसको भी डाल देंगे मसाले में। और उसको डालने के बाद फिर अच्छे से चलाएंगे। और ये जो काजू है ना, ये जब मतलब जब पकना स्टार्ट होगा ना तो ये कढ़ाई में चिपकना स्टार्ट हो जाएगा। तो काजू अब जब अपना जो टेस्ट है वो छोड़ के जब मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना, तो उसको अच्छे से चलाने के बाद ना ढक के हमें तीन से चार मिनट इसे पकाना है। और इसको हमने ढक दिया है thali से। अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन होगी तो या फिर कढ़ाई होगी तो आप उस तरह से उसे ढक दें। और यहाँ पे मैं ना आटा लेके आ गई हूँ क्योंकि मैं बनाने वाली हूँ नान। और उसके बाद मैं फिर से इसे चला ले रही हूँ क्योंकि नहीं तो मसाले जो है ना हमारे चिपक जाएंगे। आप बीच बीच में ना एक दो बार इसे चला दें, तीन से चार मिनट जो इसे आप पकाएंगे ना तो उस बीच में एक से दो बार आप इसे चला दें, वरना ये नीचे तले में लग जाएगी यानी कि चिपक जाएगी। और फिर से एक बार चला के मैंने उसको ढक दिया है। और यहाँ पे जो हमने आटा लिया है ना, इसमें डालेंगे हम दही। तो ये दही लगभग डेढ़ सौ ग्राम है। आटा मैंने अपने अनुसार लिया, यानी कि फैमिली मेम्बर के अनुसार। वहीं पे डाल रही हूँ आधे चम्मच चीनी और आधे चम्मच से थोड़ा ज़्यादा नमक और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। आप यहाँ पे घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और थोड़ा सा एक चुटकी जो है ना ये सोडा है, खाबर सोडा खाने वाला। और उसको डालने के बाद उसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसकी रेसिपी देखनी हो ना तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इसके लिंक पे शेयर करके आप इसकी रेसिपी देख सकते हैं। और इसको पानी थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से गूंद लेंगे, बिल्कुल स्मूथ जैसा आटा गूंदते हैं। और इसको ढक के ना थोड़ी देर के लिए रेस्ट की, यानी कि दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। और तब तक हम इधर का काम कर लेंगे। आपके अगर पास अगर सोडा ना होना तो आप इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए तीन से चार मिनट हो गया था और हमारे जो मसाले हैं ना बिल्कुल अच्छे से भुन गए थे, यानी कि ऑयल छोड़ दिया था मसालों ने। बिल्कुल कलर देखिए आप मसाले का। तो यहाँ पे अब हम ग्रेवी को अपनी पतली करेंगे, यानी कि मसाले को पतला करके ग्रेवी बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी पानी दे डाला है। आप अपने आवश्यकता अनुसार या जैसी ग्रेवी आप खाते हो उस हिसाब से डाल सकते हैं। और ये जब ठंडा होता है ना तो ये और भी गाढ़ा हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने छोटी वाली कटोरी से दो कटोरी पानी डाला, यानी कि तीन सौ ग्राम, तीन सौ मिलीलीटर लगभग पानी डाल दिया। और यहीं पे डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
और उसको डालने के बाद ना फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि हमारा जो गरम मसाला है वो हमारे ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे हमने कर दिया इसको मिक्स और इसको हम ढक देंगे। और ढकने के बाद ना थोड़ी देर तक पका लेंगे, एक मिनट लगभग, और उसके बाद ट्रांसफ़र कर देंगे, यानी कि साइड में रख देंगे, क्योंकि अभी इस पर मतलब इसको पकने की ज़रूरत नहीं है। और उसी गैस पे चढ़ा देंगे हम तवा। अगर आपके पास पैन हो ना तो आप वो चढ़ाएं, मेरे पास पैन नहीं है इसलिए मैं तवा चढ़ा रही हूँ, या कढ़ाई हो तो कढ़ाई में भी आप कर सकते हैं। तो यहीं पे डाला है मैंने थोड़ा सा रिफाइन ऑयल उस और उसके ऊपर बटर, क्योंकि मैं सिर्फ बटर डालती हूँ ना तो वो जलने लगता है। तो रिफाइन ऑयल के साथ बटर डालेंगे ना तो वो जलेगा नहीं, और बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है हमें बटर को, यानी कि मेल्ट करने की। और उसमें डाल देंगे हम ये कटे हुए paneer, क्योंकि ये paneer butter Masala है तो इसमें बटर तो होना ही चाहिए। तो यहाँ पे ही बटर की बारी आ गई थी। और बटर में डालने के बाद ना इसको इस तरह से मिक्स करते हुए, अगर आपके पास पैन होगा तो आप टॉस करते हुए ना इसे अच्छे से मिला सकते हैं। एक तो मेरा तवा बड़ा है और paneer की क्वांटिटी भी ज़्यादा है तो थोड़े से मिलाने में प्रॉब्लम है, तो मैं करछी से मिला रही हूँ। बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी ना मिलाएं वरना जो है ना हमारी paneer टूट जाएगी। तो यहाँ पे लिया है मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। और इसको डालने के बाद ना इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि मसाले जो है ना, और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक paneer के लिए, यानी कि लगभग आधा चम्मच। और इसको डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे paneer को और इस तरह से। और उसके बाद देखिए जब तक तब तक ही हमें पकाना है paneer को जब तक वो मॉइस्चर छोड़ना ख़त्म ना हो जाए, यानी कि मॉइस्चर उसका ख़त्म ना हो जाए। तो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया था paneer. और फिर से ट्रांसफ़र कर लेंगे साइड में रखे हुए ग्रेवी को हम जले हुए गैस के साइड, जिधर हमारा गैस ऑन है। और ग्रेवी देखिए बिल्कुल थिक है। और यहीं पे डालेंगे हम अपने बटर में भुने हुए paneer को बिल्कुल अच्छे से। आप उस तवे पे भी थोड़ा सा paneer का ग्रेवी डाल के अच्छे से मिक्स करके इसमें डाल सकते हैं, या थोड़ा पानी डाल के। और ग्रेवी में डालने के बाद ना हम अच्छे से paneer को मिक्स कर देंगे ताकि अच्छे से ग्रेवी में paneer हमारा डूब जाए। और वहीं पे डालेंगे खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया। और हमने ना ये जो पहले छाली रखा था ना, यानी कि क्रीम रखी थी दूध को, उसको अच्छे से मिक्सी में मैंने मिक्स कर लिया था, फेंट लिया था। और उसके बाद डालेंगे वही। और उसको डालने के बाद, क्रीम को डालने के बाद अगर आपके पास क्रीम होना तो आप वो भी डाल सकते हैं, मैं डाल रही हूँ घर वाली, मतलब छाली की क्रीम बना के। और यहीं पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ी देर जब तक वो पक रहा है ना paneer के साथ, तब तक मैं यहाँ पे ना एक मीडियम साइज़ के प्याज को गोल गोल यानी कि सलाद के जैसा कट कर रही हूँ। और उसके जो स्लाइसेस है ना उसको अलग-अलग कर ले रही हूँ ताकि दे, देखने में ना सुंदर लगे। तो क्योंकि खाना बना रही हूँ इनके फ्रेंड के लिए, तो मुझे जो समझ में आ रहा है मैं वही कर रही हूँ और फटाफट से करना है क्योंकि मुझे लेना है इनसे गिफ्ट। तो यहाँ पे हमारा जो paneer है ना वो बनके तैयार हो चुका था, तो उसको कर दिया है ट्रांसफ़र साइड वाले पे, जो गैस मतलब हमारा ऑफ है। और इस साइड चढ़ा दिया है मैंने तवा। और ये देखिए हमारा जो है ना नान का जो ये आटा बिल्कुल अच्छे से फूल गया है। तो इधर गैस का फ्लो फ्लेम मैंने लो रखा है तवे का। और यहाँ पे ना हम अपनी नान बना के तैयार कर लेंगे क्योंकि बन रहा है यहाँ पे आटे का नान। तो इसे से नॉर्मली जिस तरह से रोटी बनाते हैं ना, बस उससे थोड़ा सा बड़ा लोई लेंगे, यानी कि पेड़ा लेंगे और उसको एक बार परथन में डिप करते हुए, यानी कि सूखे आटे में डिप करते हुए इस तरह से बेलेंगे तो ये रोटी की तरह तो घूमेगा नहीं, हाथों से उठा उठा के बेलना है इस तरह से। और जब इतना बड़ा हो जाए ना तो इस पे डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया पत्ता कट करके, और वहीं पे डाल रही हूँ ब्लैक वाले तिल। आप चाहे तो यहाँ पे गार्लिक यानी कि लहसुन भी डाल सकते हैं। और डालने के बाद ना थोड़ा सा ऊपर से बेल देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए, उसके ऊपर निकले ना। तो बिल्कुल अच्छे से ये बेलने से देखिए चिपक गई है। तो इसको रख लेंगे साइड में, क्योंकि मैं एक साथ दो चार कर ले रही हूँ, क्योंकि फिर उसको पकाते पकाते ना बेलने का समय नहीं मिलता। तो यहाँ पे ना मैंने चार बना के तैयार कर लिए हैं, यानी कि सिर्फ अब इसे हमें ना तवे पर सेकना है। तो इस तरह से चिपक जाएंगे और उसके बाद ना हम इसे हाथों में उठाएंगे नान को और पीछे लगाएंगे पानी, बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल पानी लगाएंगे, जो बिल्कुल जैसे भींगता है ना, ये नहीं कि थोड़ा थोड़ा लगाएंगे, बिल्कुल अच्छे से लगाएंगे ना तो अच्छे से तवे पे ये चिपकेगा। और जिस तरह से आपको सुविधा लगे ना आप उस तरह से इसे तवे पे रख सकते हैं। और 15 से 20 सेकंड पकाने के बाद इस तरह से उल्टा करके आप गैस के फ्लेम पे उल्टा तवा से इस तरह से पकाएंगे तो हमारा जो ये नान है ना बहुत अच्छा बनके तैयार होगा। तो ये देखिए नान हमारा इधर से भी पक रहा है, बिल्कुल घुमा घुमा के तवे को ना हर साइड से पका लेंगे और बहुत ही टेस्टी लगती है, ऊपर से हेल्दी भी है क्योंकि ये आटे की बनी हुई है। तो ये देखिए हमारा जो नान है वो बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पे क्लिक कर ले ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो यहाँ पे मैंने paneer को सर्व कर दिया, उसके ऊपर डाला है थोड़ा सा क्रीम और वहीं पे थोड़ा सा paneer को भी ऊपर से क्रश कर दिया जो हमने पहले साइड में रखा था, और एक धनिया पत्ता डाल के सजा दिया है, गार्निश कर दिया है बिल्कुल अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए हमारे जो लास्ट नान है ना वो भी सेक के तैयार है, यानी कि मतलब बन के तैयार है। तो उसको दूसरे साइड से सेक लेंगे इस तरह से और करछी से मतलब पीछे की तरफ से भी निकाल लेंगे। और आपको मैं दिखाती हूँ कि ये आगे से जितना सिका है ना उतना पीछे से भी सिका हुआ है। बहुत ही टेस्टी लगता है, आप भी ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे बटर डालूंगी उसके ऊपर ताकि बटर जो है ना वो धीरे-धीरे मेल्ट होता रहे। तो यहाँ पे मैंने thali निकाल ली है, paneer butter Masala naan है यहाँ पे हमारा।
और इस साइड में रखा है मैंने एक gulabJamun जो मैंने कल बनाया था, आज काम आ गया। और प्याज को जो मैंने सर्कल सर्कल कट किया था, आप इसमें ना नींबू मिर्च भी रख सकते हैं। और आगे मेरी गिफ्ट की बारी, तो मैंने थोड़ी देर इंतज़ार किया, जब उन्होंने खा लिया फिर फाइनली मेरा गिफ्ट मिल गया। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।